नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की Mbeta Tablet का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, Mbeta Tablet को कैसे लेना चाहिए और Mbeta Tablet की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी दिस्कस करेंगे की Mbeta Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Mbeta एक ब्रैंड नेम है, Mbeta Tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन मेटोप्रोलोल होता है, Mbeta Tablet 25 mg वपचास mg की स्ट्रेंथ में अविलेबल है, Mbeta Tablet एक बीटा ब्लॉकर ड्रग क्लास की दवा है, बीटा ब्लॉकर दवाईयां दिल की धरकन को धीमा करती है और शरीर में ब्लॉड वेसल्स को रिलेक्स करके ब्लॉड के सर्कुलेशन को बढ़ावा देती है, और ब्लॉड प्रैशर को कम करती है, Mbeta Tablet का उप्योग हाईपरटेंशन होने पर यानि ब्लॉड प्रैशर अधिक होने पर माईग्रेन के सिरदर्थ को रोकने के लिए और एंजाइना को रोकने के लिए भी Mbeta Tablet का उप्योग किया जाता है, एंजाइना होने पर रिदय तक ब्लॉड का सर्कुलेशन कम हो जाता है, जिसकी वज़ह से छाती में दर्थ होने लग जाता है, जिन व्यक्तियों को दिल का दौरा पढ़ चुका है, उन व्यक्तियों में दोबारा दिल का दौरा पढ़ने के जोखिम को कम करने के लिए भी Dr. Mbeta Tablet को लेने की सला दे सकते हैं, इसके अलावा दिल की धरकन अनियमित होने पर भी Mbeta Tablet का उप्योग किया जाता है, Mbeta Tablet ब्लड प्रेशर को कम करती है, और दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा ल जोखिम अधिक हो जाता है, इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से आखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है, और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है, एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड प्रेशर 120-80 होता है, अगर किसी व्यक्त व्यक्ती का ब्लड प्रेशर उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती का ब्लड प्रेशर ज्यादा है, साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में एमबेटा टैबलेट की वजह से कोई साइ इफेक्स हो सकते हैं, जैसे हाथों व पैरों का ठंडा होना, शरीर में थकान व कमजोरी होना, सिर्चक्राना, वजन का बढ़ना, सास फूलना, सिर्दर्ध होना, पेट में दर्ध होना, दिल की धरकन का धीमा होना, नींद ना आना और डिप्रेशन होना आदी साइड इफेक् यानि पुरुषों का सेक्स के लिए तैयार न हो पाना। अब हम डिसकस करेंगे कि Mbeta Tablet को कैसे लेना recommended होता है। Mbeta Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Mbeta 25 Mg Tablet या Mbeta 50 Mg Tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। Mbeta Tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना recommended होता है। Mbeta Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलद अलग हो सकती है। इसलिए आपको Mbeta Tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की Mbeta Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा कम होने पर, लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर, अस्थमा होने पर, दिल की धड़कन बहुत कम होने पर और गंभीर हार्ट फेलियर होने पर आधी कंडिशन्स में Mbeta Tablet को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना Mbeta Tablet को नहीं लेना चाहिए। भोजन को खाने से बचना चाहिए। दूटर की सलाह के बिना M-Beta Tablet को बंद करने से दिल से संबंधित समस्याए गंभीर होने का या दिल का दौरा पढ़ने का जोखिम अधिक हो जाता है। बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं किये गए है। इसलिए जरूरत पढ़ने पर डौक्तर स्तनपान करा रही महिलाओं को M-Beta Tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका M-Beta Tablet से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाल